दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं अपने कियोस्क पोर्टल में नए और पुराने दोनों पोर्टल के एक साथ चलने के बारे में कि आप एक साथ अपने सिस्टम में दोनों पोर्टल किस तरह चला सकते हो। आपने देखा होगा जिस भी सीएसपी का न्यू पोर्टल आता है उसका aeps का ऑप्शन अपने आप हट जाता है और नए पोर्टल में कितनी समस्या आ रही है वो तो आप जानते ही हैं। इसलिए दोनों पोर्टल का एक साथ चलना बहुत ज़रूरी है। इसलिए जब भी आपका नया पोर्टल आता है और पुराना वाला ऑप्शन हट जाता है तो आपको अपने बीसी को बोलना है कि वो आपकी ओल्ड aeps की सर्विस स्टार्ट कर दे। आपका बीसी अपने एडमिन पोर्टल से आपकी सभी पुरानी सर्विस फिर से स्टार्ट कर देगा और आपके सिस्टम में नई और पुरानी दोनों सर्विस एक साथ वर्क करना स्टार्ट कर देंगी। सिर्फ आपको उसके बाद अपने कियोस्क को बंद करके ओपन करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पुराना aeps विड्रॉल का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल रहा है और नया पोर्टल भी आ रहा है और ये दोनों एक साथ वर्क करेंगे और आपको काम करने में कोई समस्या नहीं मिलेगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।